भजन सहिदा 119 अध्या 121 से 128 तक मैंने तो न्याय और धर्म का काम किया है तू मुझे अंधेर करने वालों के हाथ में न छोड़ अपने दास की भलाई के लिए जामिन हो ताकि अभिमानी मुझे पर अंधेर न करने पाए मेरी आंखे तुझसे उधार पाने और तेरे धर्म में वचन के पूरे होने की बाट जोते जोते धुंदली पड़ गई है अपने दास के संग अपनी करुणा के अनुसार बढ़ताव कर और अपनी विधिया मुझे सिखा मैं तेरा दास हूँ तो मुझे समझ दे कि मैं तेरी चितोनियों को समझूँ वस समय आया है कि यहवा काम करे क्योंकि लोगों ने तेरी व्यवस्था को तोड़ दिया है इस कारण मैं तेरी आग्याओ को सोने से वरण कुंदन से भी अधिक प्रिय मानता हूँ इसी कारण मैं तेरे सब उपदेशों को सब विश्यों में ठीक ज और से जो मसीशू का कैदी है और भाय तिमतियूस की और से हमारे प्रियस है करमी फिलेमोन और बहिन अफिया और हमारे साती योधा अरकिपुस और फिलेमोन के घर की कलीसिया के नाम हमारे पिता परमेश्वर और प्रभुशू मसीश की और से अनुगरे और शांती तुमें मिलती रहे, मैं सदा परमेश्वर का धन्यवात करता हूँ और अपनी प्रात्नाओं में भी तुझे समरन करता हूँ क्योंकि मैं तेरे उस प्रेम और विश्वास की चर्चा सुनता हूँ जो सब पवित्र लोगों के साथ और प्रभू इश्व पर है मैं प्रात्ना करता हूँ कि विश्वास में तेरा सह भागी होना तुम्हारी सारी भलाई के पहिचान में मसी के लिए प्रभावशाली हो क्योंकि हे भाई मुझे तेरे प्रेम से बहुत आनन और शांती मिली है इसलिए कि तेरे द्वारा पवित्र लोगों के मन हरे भरे हो गए है इसलिए यद्यपी मुझे मसी में बड़ा साहस है कि जो बात ठीक है उसकी आग्या तुझे दूँ तो भी मुझ बुढे पॉलुस को जो अब मसी इश्व के लिए कैदी है ये और भी बला जान पड़ा कि प्रेम से विंती करूँ मैं अपने बच्चे उनेसी मुस के लिए जो मुझे से मेरी कैद में जन्मा है तुझसे विंती करता हूँ वो तो पहले तेरे कुछ काम का न था पर अब तेरे और मेरे दोनों के बड़े काम का है उसी को अर्थात जो मेरे हृदे का टुकड़ा है मैंने तेरे पास लोटा दिया है उसे मैं अपने ही पास रखना चाहता था कि वो तेरी और से इस कैद में जो सुसमाचार के कारण है मेरी सेवा करे पर मैंने तेरी इच्छा बिना कुछ भी करना न चाहा कि तेरी एक रुपा दबाव से नहीं पर आनन से हो क्योंकि क्या जाने वो तुझसे कुछ दिन तक के लिए इसी कारण अलग हुआ कि सदेव तेरे निकट रहे परन्तो अपसे दास की तरह नहीं वरन दास से भी उत्तम अर्थात भाई के समान रहे जो मेरा तो विशेष प्रिय है ही पर अब शरीर में और प्रभू में भी तेरा भी विशेष प्रिय हो अतह यदि तु मुझे अपना सहभागी समझता है तो उसे इस प्रकार ग्रहंड कर जैसे मुझे यदि उसने तिरी कुछ हानी की है या उस पर तेरा कुछ आता है तो मेरे नाम पर लिख ले मैं पॉलस अपने हाथ से लिखता हूँ कि मैं आप भर दूँगा और इसके कहने की कुछ आवश्यक्ता नहीं कि मेरा कर्ज तो तुछ पर है वो तू ही है हे भाई ये आनन मुझे प्रभू में तेरी और से मिले मसी में मेरे जी को हरा भरा कर दे मैं तो आग्याकारी होने का भरोसा रख कर तुझे लिखता हूँ और यह जानता हूँ कि जो कुछ मैं कहता हूँ तो उससे कहीं बढ़कर करेगा और यह भी की मेरे लिए टहरने की जग तैयार रख मुझे आशा है कि तुम्हारी प्राथनाओं के द्वारा मैं तुम्हें दिया जाऊंगा इपफरास जो मसी इशु में मेरे साथ कैदी है और मरकुस और अरिस्तरकुस और देमास और लूका जो मेरे सहकर्मी है इनका तुझे नमसकार हमारे प्रभू इशु मसी का अनुगर तुमारे आत्मा पर होता रहे आमिन विलाप गीत दूसरा अध्याय साथ से बाईस तक यहवा ने अपनी वेदी मन से उतार दी और अपना पवित्र स्थान अपमान के साथ तज दिया है उसके भवनों की दिवारों को उसने शद्रू के वश्मे कर दिया यहवा ने सियोन की कुमारी की शहरपना तोड डालने की ठान ली थी उसने डोरी डाली और अपना हाथ उसे नश्ट करने से नहीं खीचा उसने किले और शहरपना दोनों से विलाप करवाया वे दोनों एक साथ गिराए गए हैं उसके फाटक भूमी में दस गए हैं उनके भिंडों को उसने तोड़ कर नश्ट किया उसके राजा और हाकिम अन्य जातियों में रहने के कारण व्यवस्था रहित हो गए हैं और उसके भविश्य दगता यहवा से दर्शन नहीं पाते हैं सियोन की पुत्री के पुरणियें भूमी पर चुपचा बैठे हैं उन्होंने अपने सिर पर धूल उढ़ाई और टांट का फेटा बांदा है यरुशलेम की कुमारियों ने अपना अपना सिर भूमी तक जुकाया है मेरी आंखे आसू बहाते बहाते धुंदली पड़ गई है मेरी अंतडियां एंटी जाती है मेरे लोगों की पुत्री के विनाश के कारण मेरा कलेजा फट गया है क्योंकि बच्चे वरन दूद पीते बच्चे भी नगर के चौकों में मुर्चित होते हैं वे अपने अपनी माता से रो कर कहते हैं अन्न और दाकमदू कहा है वे नगर के चौकों में घायल किये हुए मनुष्य के समान मुर्चित होकर अपने प्राण, अपनी अपनी माता के गोद में छोडते हैं हे यरुशलिन की पुत्री मैं तुझसे क्या कहूं मैं तेरी उपमा किसे दू हे सियोन की कुमारी कनिया मैं कौन सी वस्तू तेरे समान ठहरा कर तुझे शांती दू क्योंकि तेरा दुख समुंदर सा अपार है तुझे कौन चंगा कर सकता है तेरे भविश्य दक्ताओं ने दर्शन का दाव करके तुझसे व्यर्थ और मुर्कता की बाते कही है उन्होंने तेरा अध्धरम प्रगट नहीं किया नहीं तो तेरी बंधुआई न होने पाती परन्तु उन्होंने तुझे व्यर्थ के और जूटे वचन बताए जो तेरे लिए देश से निकाल दिये जाने का कारण हुए सब बटो ही तुझ पर ताली बजाते हैं वे यरुषलेम की पुत्री पर यह कहकर ताली बजाते और सिरह लाते हैं किया यो वही नगरी है जिसे परम सुंदरी और सारी प्रित्वी के हर्श का कारण कहते थे तेरे सब शदुरों ने तुझ पर मुँ पसा रहा है वे ताली बजाते और दांत पीसते हैं वे कहते हैं हम उसे निगल गए हैं जिस दिन की बाट हम जोते थे वो यही है वो हमको मिल गया हम उसको देख चुके हैं यहवा ने जो कुछ टान लिया था वही किया भी है जो वच्चनव प्राचिनकाल से कहता आया है वही उसने पूरा भी किया है उसने निश्ट रूरता से तुझे धा दिया है उसने शद्रों को तुझ पर आनंदित किया और तेरे द्रोईयों के सिंग को उंचा किया है वे प्रभू की और तन मन से पुकारते हैं हे सियों की कुमारी की शहरपना अपने आसू रात दिन नदी के समान भाते रहे तनिक भी विश्राम न ले न तेरी आंख की पुतली चैन ले रात के हर पहर के आरम में उठकर चिलाया कर प्रभू के समुक अपने मन की बातों को धारा के समान उंडेल तेरे बाल बच्चे जो हर एक सड़क के सिरे पर भूक के कारण मुर्चित हो रहे हैं उनके प्राण के निमित अपने हाथ उसकी और फैला है यहवाद रिष्टी कर और ध्यान से देख कि तुने ये सब दुख किसको दिया है क्या स्थ्रिया अपना फल अर्थात अपनी गोद के बच्चों को खाडा ले हे प्रभू क्या याजक और भविश दखता तेरे पवित्रसान में घात किये जाए सडकों में लड़के और बूढ़े दोनों भूमी पर पड़े है मेरी कुमारिया और जवान लोग तलवार से गिर गए है तुने कोप करने के दिन उन्हें गात किया तुने निश्टूरता के साथ उनका वद किया है तुने मेरे भै के कारणों को नियत पर्व की भीड के समान चारो ओर से बुलाया है और योवा के कोप के दिन न तो कोई भाग निकला और नो कोई बचा रहा है जिनको मैंने गोद में लिया और पाल पोस कर बढ़ाया था मेरे शद्रू ने उनका अंत कर डाला है विलाबगी तीसरा अध्याय एक से उन्तालिश तक उसके रोश की छडी से दुख भोगने वाला पुरुष मैं ही हूँ वो मुझे ले जाकर उज्याले में नहीं अंधियारे ही में चलाता है उसका हाथ दिन भर मेरे ही विरुद उठता रहता है उसने मेरा मांस और चमड़ा गला दिया है और मेरी हड्डियों को तोड़ दिया है उसने मुझे रोकने के लिए किला बनाया और मुझको कठिन दुख और श्रम से घेरा है उसने मुझे बहुत दिन के मरे हुए लोगों के समान अंधेरे स्थानों में बसा दिया है मेरे चारो और उसने बाड़ा बांदा है कि मैं निकल नहीं सकता उसने मुझे भारी सांकल से जकड़ा है मैं चला चला के दोहाई देता हूँ तो भी वह मेरी प्रातना नहीं सुनता, मेरी मारगों को उसने गड़े हुए पत्थरों से रुक रखा है, मेरी डगरों को उसने टेड़ी कर दिया है, वह मेरे लिए घात में बैठे हुए रीच और घात लगाए हुए, सिह के समान है, उसने मुझे मेरे मारगों से भुला दि उसने अपने तीरों से मेरा हृदय को भेद दिया है सब लोग मुझ पर हसते हैं और दिन भर मुझ पर ढाल कर गीत गाते हैं उसने मुझे कठिन धुक से भर दिया और नाग दौना पिला कर तृप्त किया है उसने मेरे दांतों को कंगरी से तोड डाला और मुझे राक से ढाम दिया है और मुझे को मन से उतार कर कुशल से रहित किया है मैं कल्यान भूल गया हूँ इसलिए मैंने कहा मेरा बल नश्ट हुआ और मेरी आशा जो यहावा परती वह तूट गई है मेरा दुख और मारा मारा फिरना मेरा नाग दोने और और विश्का पीना स्मरंड कर मैं उन्ही पर सोचता रहता हूँ इससे मेरा प्रान ढला जाता है परंतु मैं यह स्मरंड करता हूँ इसलिए मुझे आशा है हम मिट नहीं गए यह यहावा की महा करुणा का फल है क्योंकि उसकी दया अमर है प्रती भोर वह नहीं होती रहती है तेरी सच्चाई महान है मेरे मन ने कहा यहावा मेरा भाग है इस कारण मैं उसमें आशा रखूंगा जो यहावा के बट जोते और उसके पास जाते हैं उनके लिए यहावा भला है यहावा से उधार पाने की आशा रखकर चुपचाप रहना भला है पुरुश के लिए जवानी में जुआ उठाना भला है वह यह जान कर अकेला चुपचाप रहे कि परमेश्वर ही ने उस पर यह भोज डाला है वह अपना मूध धूल में रखे क्या जाने इसमें कुछ आशा हो वह अपना गाल अपने मारने वाले की और फेरे और नामधराई सहता रहे क्योंकि प्रभु मन से सरवदा उतारे नहीं रहता चाहे वह दुख भी दे तो भी अपनी करुणा की बहुदायत के कारण वह दया भी करता है क्योंकि वह मनुश्यों को अपने मन से न तो दबाता है और न दुख देता है पृत्वी बर के बंदियों को पाव के तले दलीत करना किसी पुरुष का हक परंप्रधान के सामने मारना और किसी मनुश्य का मुखदमा बिगाड़ना इन तीन कामों को यहवा देख नहीं सकता यदि यहवा ने आग्या न दी हो तब कौन है कि वच्चन कहे और वो पूरा हो जाए विपति और कल्यान क्या दोनों परंप्रधान के आग्या से नहीं होते इसलिए जीवित मनुश्य क्यों कुड़कुडाए और पुरुष अपने पाप के दंड को क्यों बुरा माने